अक्सर हमारे बहुत सारे फैमिली मेम्बर्स ऐसे होते हैं जो कि हमें छोड़ के चले जाते हैं इस दुनिया से हमेशा के लिए। इसके बाद जो पीछे फैमिली में रह जाते हैं वो अक्सर दुख मनाते ही हैं, लेकिन कुछ लोग बहुत जल्दी रिकवर कर जाते हैं और वो अपनी डेली लाइफ में बिजी हो जाते हैं। लेकिन वहीं बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो कि उनके दुख में ही ज़िंदगी जीना शुरू कर देते हैं। लेकिन ऐसा माना जाता है कि जो इंसान इस दुनिया से छोड़ के हमें चला जाता है उनको बहुत ज़्यादा भी याद नहीं करना चाहिए, और इसी का एग्जाम्पल है आज का हमारा ये इंसिडेंट। इस इंसिडेंट में कुछ ऐसा हुआ जो कि बहुत ही ज़्यादा भयानक था। मतलब मैंने बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे कवर किए हैं जिनमें ब्लैक मैजिक, भूत प्रेत या फिर ऐसी ऐसी चीज़ें होती थी, लेकिन उसमें या तो किसी की गलती होती थी या फिर ये चीज़ें किसी ने की होती हैं। लेकिन आज का ये जो इंसिडेंट है इसमें गलती शायद किसी की भी नहीं थी, लेकिन हमारे सब्सक्राइबर अनूप और उसकी वाइफ को जो भुगतना पड़ा वो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा भयानक था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस इंसिडेंट की शुरुआत हुई थी 2004 में एक कपल के साथ, जिसमें जो कि अनूप हैं, जो कि हस्बैंड हैं, उन्होंने ही ये इंसिडेंट हमारे साथ शेयर किया। इंसिडेंट की शुरुआत 2004 से हुई थी, जब जो अनूप था, इनकी वाइफ जिनका नाम पूनम है, वो दोनों सेम ही कंपनी में काम करते थे। इनफैक्ट जिस टीम में पूनम थी उसी टीम के लीडर अनूप थे, और ये जो कंपनी थी ये दिल्ली बेस्ड कंपनी थी। शुरू में सब बहुत बढ़िया जा रहा था, लेकिन जो पूनम है वो देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, जिसकी वजह से अनूप को उनसे प्यार होने लग पड़ा था। लेकिन इस सब की जो शुरुआत थी वो बहुत ही नॉर्मल थी, धीरे धीरे चीज़ें प्रोसीड कर रही थी। लेकिन इसके बाद जो पूनम थी उन्होंने भी अनूप को पसंद करना शुरू कर दिया, और इसके बाद अल्टीमेटली ये दोनों रिलेशनशिप में आ गए। और फिर इन्होंने लगभग एक साल तक एक दूसरे को डेट किया। जब दोनों को समझ आ गया कि शायद वो शादी के लिए रेडी हैं तो उन दोनों ने अपने घर पे बात की, और फैमिली को भी इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि दोनों सेम ही कंपनी में काम करते थे और दोनों की फैमिली काफ़ी ओपन माइंडेड थी। ना उनको कास्ट से कोई प्रॉब्लम थी, ना उनको अपनी सिटी से कोई प्रॉब्लम थी। दोनों की फैमिली ने दोनों को शादी के लिए अलो कर दिया, और जैसा डिसाइडेड था दोनों की शादी बहुत ही ज़्यादा धूमधाम से हुई। अब इसके बाद दोनों की शादी तो हो गई थी, लेकिन ऑफिस में कुछ भी डिफरेंस नहीं आया था, सिर्फ उनका रिलेशनशिप स्टेटस चेंज हुआ था। बाकी ऑफिस में वो एज इट इज़ ही काम कर रहे थे जैसे वो करते थे पहले। चीज़ें धीरे धीरे बढ़िया जा रही थी उनके लिए, उनकी पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों लाइफ्स बहुत अच्छी जा रही थी। अब शादी के लगभग एक साल के बाद जो पूनम थी वो प्रेग्नेंट थी। जब प्रेगनेंसी के लास्ट कुछ मंथ्स चल रहे थे तो पूनम ने ऑफिस से ऑफ ही ले लिया और वो अपने फ्लैट में ही रहने लग पड़ी, जो कि उन्होंने दिल्ली में ही अपने ऑफिस के पास ही लिया हुआ था।
पूनम घर पे ही रहती थी, मोस्ट ऑफ द टाइम्स वो रेस्ट ही करती थी और जो अनूप था वो काफ़ी अच्छे से उसकी केयर भी कर रहा था। फाइनली वो टाइम आया जिसका उनको बेसब्री से इंतज़ार था। जो पूनम थी उसकी डिलीवरी डेट फाइनली आ गई और उनके घर पे एक बहुत ही सुंदर बेटे ने जन्म लिया। लेकिन इस बेटे के इस दुनिया में आने के बाद से ही जो पूनम और अनूप थे वो अपने बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव थे। मतलब उसका प्रेजेंट, उसका फ्यूचर, वो सब कुछ प्लान करना उन्होंने शुरू कर दिया था। और इसके बारे में वो बहुत ही सीरियसली इन चीज़ों पे काम कर रहे थे कि बच्चे को प्रेजेंट में किस तरह से रखना है, फ्यूचर में किस तरह से रखना है, ये सब उनके दिमाग में चलता रहता था। और इसी बात के चलते उनमें एक डिस्कशन था जो कि बहुत ही ज़्यादा चला, और जो डिस्कशन था एक मेड को लेके या फिर बेबी सिटर को लेके। अब जो अनूप था वो ये चाहता था कि वो एक बेबी सिटर रख लें जो कि उनके बच्चे का ध्यान रखे, क्योंकि वो एक्सपीरियंस्ड होते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो पूनम थी उसका ये फैसला था कि वो अपने बच्चे का खुद ही ध्यान रखेगी। ऑब्वियसली जो बच्चे के एटिकेट्स होते हैं, जो बच्चे की देख रेख होती है या फिर जो बच्चे का माइंडसेट होता है वो इसी उम्र से बनना शुरू होता है। और वो चाहती थी कि ये सारी के सारी सीख जो है वो पूनम अपने बच्चे को खुद ही दे। लेकिन दूसरी तरफ अनूप उसको काफ़ी इंसिस्ट कर रहा था बेबी सिटर रखने के लिए। पर ये जो डिस्कशन खत्म हुआ उनका, वो पूनम की बात पे ही एग्री करके हुआ। पूनम ने अपनी जॉब छोड़ दी। अब दोनों का फाइनेंशियल स्टेटस काफ़ी अच्छा था और पूनम के जॉब छोड़ने से उनके फाइनेंशियल स्टेटस पे इतना फ़र्क नहीं पड़ा था। अनूप भी इस बात के लिए एग्री हो गया था फाइनली, क्योंकि पूनम ने उसको इंसिस्ट ही बहुत ज़्यादा किया था। इसके बाद भी चीज़ें काफ़ी बेटर चल रही थी। जो पूनम ने अल्टीमेटली सोचा था वो सब वर्कआउट हो रहा था। मतलब बच्चे की उम्र लगभग सात आठ महीने हो गई थी और सब अच्छा ही चल रहा था जैसा उनका प्लान था। लेकिन इसके बाद इनकी खुशी को शायद ग्रहण लगने वाले थे, और वो भी बहुत ही ज़्यादा बुरी तरह से। जब इनका जो बेटा है वो लगभग नौ महीने का था और उसने क्रॉल करना शुरू कर दिया था, तो जो उनका फ्लोर था वो Poonam most of the times साफ ही रखती थी कि जो उनका बेटा है वो फ्लोर पे ही घूमता रहे, और वो अपने काम वाम निपटाती रहती थी उसके अराउंड ही घूम के। इस दिन भी ऐसा ही हो रहा था। जो पूनम थी वो किचन में खाना बना रही थी और उनका जो बेटा था वो बाहर फ्लोर पे ही खेल रहा था, जो उनके किचन के साथ ही एक रूम था उसमें। तो पूनम उसको देख भी रही थी और खाना भी बनाए जा रही थी। लेकिन थोड़ी ही देर बाद जो पूनम थी वो अपने किचन के काम में ज़्यादा ही इन्वेस्ट होगी, और उसने ये भी सोचा कि अगर बाहर बच्चा खेल रहा है उसको लगेगी या कुछ ऐसा होगा तो वो रो पड़ेगा, तो आवाज़ आ जाएगी ऑब्वियसली और वो चली जाएगी। तो वो किचन में अपना काम ही कर रही थी। लेकिन धीरे धीरे पूनम को किचन में पाँच से सात मिनट हो गए। उसने देखा ना बाहर से कोई आवाज़ आ रही है, ना उसको बच्चे की घूमने की आवाज़ आ रही है, ना कुछ। तो उसने सोचा कि एक बारी वो चेक कर ले अपने बेटे को बाहर कि वो कर क्या रहा है आखिरकार। और यही सोच के पूनम किचन से बाहर गई रूम में चेक करने। जैसे ही पूनम किचन से बाहर निकली तो वो बाहर देख के शॉक्ड रह गई। उसके पैरों तले से ज़मीन ही खिसक गई थी। उसने देखा कि जो उनका बेटा था वो बाहर अनकॉन्शियस पड़ा हुआ था। इनफैक्ट वो सांस भी नहीं ले रहा था। ये देख के पूनम की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब होगी। उसको समझ ही ना आए कि आखिरकार उनके बेटे के साथ ऐसा हुआ क्या है। उसने फटाफट से अपने बेटे को उठाया और फ्लैट के बाहर से ऑटो लेके हॉस्पिटल की तरफ चली गई। हॉस्पिटल के बाहर ही एक पीसीओ था, वहां से उसने अनूप के ऑफिस पे भी कॉल कर दिया अनूप को बताने के लिए, और अनूप भी कुछ मिनटों में ही हॉस्पिटल पहुंच गया, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया वो अपने बेटे की हेल्थ को लेके बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव थे।
अब इसके बाद जब उन्होंने डॉक्टर्स को चेक कराया तो शायद उनको अपने बेटे को हॉस्पिटल पहुंचाने में बहुत देरी हो गई थी। जो उनका बेटा था वो ये दुनिया छोड़ के जा चुका था। अब इसके बाद दोनों बहुत ही ज़्यादा दुखी थे, लेकिन दोनों इस चीज़ का रीज़न जानना चाहते थे कि ये जो कुछ भी हुआ इसका रीज़न क्या है। तो जब डॉक्टर्स ने चेक किया ढंग से तो उन्होंने देखा कि उनके बेटे ने जो बादाम शेल के साथ होता है वो निगल लिया था, जिसकी वजह से उसका गला चोक हो गया था और वो भी इतनी बुरी तरह से कि उसके मुंह से आवाज़ तक नहीं निकल पाई। वो रो भी नहीं सका, चिल्ला भी नहीं सका, कुछ भी नहीं कर सका ऐसा। अब ये सुन के जो पूनम थी वो बिल्कुल टूट ही चुकी थी, क्योंकि उसने गिल्ट में जीना शुरू कर दिया था। वो बहुत ही ज़्यादा दुखी थी कि उसके सामने उसके बेटे ने दम तोड़ दिया, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर पाई और ये शायद उसी की लापरवाही का नतीजा था। एक्चुअल में जो उनका बाहर वाला रूम था उसी में एक मंदिर भी था और मंदिर में ही उन्होंने ड्राई फ्रूट्स, प्रसाद, ये सारी चीज़ें चढ़ाई हुई थी। तो वो दोनों समझ गए थे कि मोस्ट प्रोबेबली वहीं से उनके बेटे ने ये बादाम उठाया था, जिस वजह से उसका गला चोक हो गया था और वो उनको छोड़ के हमेशा के लिए इस दुनिया से चला गया। अब इसके बाद दोनों घर वापस आ गए, लेकिन एक तरह से उनके ऊपर दुख का पहाड़ ही टूट पड़ा था। उनको समझ ही नहीं आ रहा था कि जिस चीज़ के लिए वो सबसे ज़्यादा खुश थे, जो चीज़ उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी थी, वो उनसे कुछ मिनटों में ही कैसे दूर होगी और दोनों इस दुख से रिकवर ही नहीं कर पा रहे थे। ज़िंदगी उनकी वैसी ही चल रही थी। जो अनूप था वो फिर से ऑफिस जा रहा था, जो पूनम थी वो घर पे ही रह रही थी, लेकिन दोनों में ना वैसी बात होती थी और ना ही दोनों की ज़िंदगी वैसी रही थी। अब जो पूनम थी वो सिर्फ दुखी रहती थी, वो सिर्फ रिग्रेट में रहती थी इसी में कि शायद उसी की वजह से उनका बेटा इस दुनिया में नहीं रहा। और वहीं जो दूसरी तरफ अनूप था वो पूनम से प्यार तो बहुत करता था, लेकिन कभी-कभी वो भी बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाता था। वो भी पूनम को सुना ही देता था इस चीज़ के बारे में कि ये जो कुछ भी हुआ तुम्हारी केयरलेसनेस की वजह से हुआ। अगर उसने अनूप की बात मान ली होती तो शायद उनका बेटा जिंदा होता। और ये चीज़ें पूनम को और भी दुख में लेके जा रही थी, और भी ज़्यादा रिग्रेट पूनम को इन चीज़ों की वजह से हो रहा था। तो अब इसी वजह से उनकी जो ज़िंदगी थी आगे की वो बहुत ही दुख में जा रही थी और इसी वजह से वो शायद अपने अगले बच्चे के लिए ट्राई भी नहीं कर पा रहे थे। यही सब कुछ कुछ अगले महीने भी उनकी ज़िंदगी में चलता रहा, लेकिन उनको जो लग रहा था कि शायद ज़िंदगी का सबसे बड़ा दुख उन्होंने ऑलरेडी देख लिया है, उससे भी बड़ा दुख शायद उनके लिए अभी आने वाला था। अब ये जो इंसिडेंट उनकी ज़िंदगी में हुआ था, इसके कुछ महीनों के बाद ही दोनों अनूप और पूनम रात को सो रहे थे, लेकिन अचानक से अनूप को एक आवाज़ सुनाई दी और ये आवाज़ उसकी वाइफ पूनम की थी। जैसे ही अनूप की थोड़ी सी आंख खुली तो उसको ऐसा लगे कि पूनम किसी से बात कर रही थी और जिससे पूनम बात कर रही थी वो कोई और नहीं, जैसे वो अपने बच्चे से बात करती थी बिल्कुल वैसे ही बात कर रही थी। ऐसा लग रहा था कि उनका जो बेटा है वो वापस आ गया है। जैसे अनूप ढंग से उठा और उसने देखा तो पूनम उसके पास ही बेड पे बैठी हुई थी और वो अपनी गोद की तरफ देख के बातें कर रही थी बहुत खुश होके, जैसे वो अपने बच्चे से करती थी। ये सब कुछ देख के अनूप को बहुत अजीब लगा, लेकिन अनूप को समझ ना आए कि वो इस पे रिएक्ट क्या करे। पहली बार उसने पूनम को ऐसा कुछ करते देखा था। पूनम बहुत ही सॉर्टेड लेडी थी, बहुत ही सुलझी हुई लेडी थी, लेकिन ऐसी हरकतें करना और वो भी पूनम से अनूप ने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था।
अब इसके बाद वो कोशिश कर रहा था पूनम को समझाने की, लेकिन ऐसा लग रहा था कि पूनम अनूप की बातें सुन ही नहीं रही है। वो एक तरह से उसको इग्नोर ही किए जा रही थी और वो एक अलग ही खुशी में थी जैसा सच में उनका बेटा उनके पास वापस आ गया है। बहुत मुश्किल से जो अनूप था उसने पूनम को कन्विंस किया इस बात के लिए और फिर उसको सुला दिया, लेकिन इसके बाद अनूप को नींद बहुत मुश्किल से आई। वो सोचे ही जा रहा था कि आखिरकार ये पूनम के साथ हुआ क्या है। अब अगले दिन जैसा नॉर्मली उनके घर पे होता था, अनूप उठा, रेडी हुआ और ऑफिस चला गया। जैसे वो वापस आया तो इस बार उसको पूनम बहुत बदली बदली लग रही थी। जो पूनम हमेशा दुख में होती थी और हमेशा रोती ही रहती थी, वो पूनम बहुत खुश लग रही थी। और वो बातें भी ऐसे ही कर रही थी जैसे उनका बेटा जब अंदर सोता था तो पूनम बातें करती थी कि बहुत ज़ोर से आवाज़ मत करना, मुन्ना अंदर सो रहा है, उसके लिए खाने के लिए कुछ लेके आए, उसके लिए टॉयज़ कुछ लेके आए। ऐसी बहकी बहकी सी बातें पूनम की जा रही थी और अनूप को ये चीज़ें अब और भी ज़्यादा अजीब लगने लग पड़ी थी। लेकिन जहाँ अनूप को लग रहा था कि शायद पूनम को कुछ वहम हो रहे हों, वहीं पे पूनम के जो वहम थे ये बढ़ते ही जा रहे थे और ये एक तरह से रियलिटी का रूप ही ले रहे थे। अब जो अनूप था वो पूनम पे फ्रस्ट्रेटेड तो रहता था, लेकिन वो पूनम से प्यार भी बहुत करता था, इसीलिए वो उसको इस हालत में देख ही नहीं पा रहा था। तो अनूप ने सबसे पहले एक साइकाइट्रिस्ट से कॉन्टेक्ट किया और वो जैसे तैसे पूनम को उसके पास लेके गया। वहां पे जो साइकाइट्रिस्ट था उससे उन्होंने काफी अपॉइंटमेंट्स भी ली, लेकिन जो पूनम थी उस पर कोई असर ही नहीं पड़ रहा था। उसकी जो हालत थी वो दिन प्रतिदिन खराब ही होती जा रही थी। ऐसा लग रहा था कि पूनम अपने बच्चे के साथ बहुत ही ज़्यादा इन्वॉल्व होती जा रही थी। और वहीं दूसरी तरफ जो अनूप था उसको ये लग रहा था कि शायद वो इस दुख से उभर ही नहीं पा रही है, जिस वजह से उसको उनका बेटा दिखना शुरू हो गया या फिर उसने उनके बेटे को दोबारा से फील करना शुरू कर दिया है। मतलब जो अनूप था उसको ये लग रहा था कि पूनम को हेलुसिनेशन हो रही है, लेकिन शायद इस सब का असली रीज़न कुछ और ही था, जो कि आपको थोड़ी ही देर में पता चलेगा। अब अनूप को समझ ही नहीं आ रहा था कि वो करे तो करे क्या। तो जो साइकाइट्रिस्ट थी उसने उसको ये सजेस्ट किया कि वो अपनी फैमिली में से किसी को बुला ले और हो सके तो खुद भी ऑफ लेके वो पूनम के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करे, क्योंकि हो सकता है पूनम को फैमिली टाइम थोड़ा ठीक कर सके। इसके बाद अनूप ने बिल्कुल वैसा ही किया। उसने अपनी मोम को भी बुला लिया और वो खुद भी ऑफ लेके घर पे ही रहने लग पड़ा। लेकिन पूनम की सिचुएशन वैसी की वैसी ही थी। कभी भी अगर अनूप की आंख रात को खुले, उसकी मोम की आंख रात को खुले, तो पूनम बेड पे ही बैठी होती थी और वो अपने बच्चे को जैसे सहला रही हो वैसा ही बिहेव करती थी। वो उससे बातें करती रहती थी और ऐसे बिहेव करती थी जैसे उसको कोई ज़िंदगी में दुख ही नहीं है, जैसे उनका जो बेटा है वो सच में इस दुनिया में वापस आ गया है। ये जो पूनम का बिहेव था वो अनूप और उसकी मोम के लिए बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था, क्योंकि जो पूनम पहले हुआ करती थी उससे ये पूनम बिल्कुल ही डिफरेंट थी। वो सिर्फ अपने इमेजिनरी बच्चे के साथ इन्वॉल्व रहती थी, ना वो अनूप के साथ बात करती थी ज़्यादा, ना वो अपनी सास के साथ ज़्यादा बात करती थी। बस उसकी इन्वॉल्वमेंट रहती थी तो उसी बच्चे के साथ जो कि और किसी को दिखता ही नहीं था, और क्या पता वो था भी या नहीं था।
अब इसके बाद जो अनूप की मोम थी वो बेसिकली एक डेढ़ हफ्ते के लिए ही आई थी वहाँ पे रहने, लेकिन प्रेजेंट में जो पूनम की सिचुएशन थी उसको देखते हुए उन्होंने डिसाइड किया कि जो अनूप है वो भी अपनी लीव्स एक्सटेंड करेगा और वो सारी की सारी फैमिली अपने गांव पंजाब ही चली जाएगी। और बिल्कुल वैसा ही अनूप और उसकी मोम ने किया भी, वो ऑफ लेके अपने गांव वापस पंजाब चले गए। अब वहाँ पे जो अनूप की मॉम थी उनको समझ आ गया था कि शायद इस चीज़ के लिए उनको तांत्रिक, पुजारी या फिर इन चीज़ों का भी सहारा लेना पड़े, क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली जो साइकाइट्रिस्ट थी उसने भी इस चीज़ से हाथ खड़े कर दिए थे। तो उन्होंने अपने लोकल ही कुछ तांत्रिकों से कॉन्टैक्ट करना शुरू कर दिया। और ये जो तांत्रिक थे, थे वर्ड बेसिकली मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि उन्होंने एक तांत्रिक नहीं बल्कि बहुत सारे तांत्रिकों को वहाँ पर ट्राई किया, लेकिन इस चीज़ का कोई सोल्यूशन हो ही नहीं रहा था, क्योंकि ना तो ये ब्लैक मैजिक था और ना ही ये भूत प्रेत जैसी कोई चीज़ थी। तो आखिरकार ये था क्या? अब इसके बाद थक हार के सारे उपाय करने के बाद भी जब पूनम की सिचुएशन ठीक नहीं हुई तो अनूप और उसकी मॉम ने एक पुजारी थे वहाँ पे, उनके पास पूनम को लेके जाना चाहा, क्योंकि उनको लग रहा था कि शायद यहाँ पे सोल्यूशन मिल जाए। वो जो पुजारी जी हैं वो बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं और उनका एक वहाँ पे आश्रम था, वहीं पे जो अनूप और उसकी फैमिली थी वो पूनम को लेके गए। तो वहाँ पे अनूप ने जो पुजारी जी थे उनको सब कुछ बताया, पिछले कुछ महीनों से जो कुछ भी उनके साथ हुआ था, उनके बच्चे का जाना, उसके बाद पूनम की ये हालत हो जाना, उनके रिलेशनशिप में जो कन्फ्लिक्ट्स आ रहे थे उन सब के बारे में सब कुछ डिस्कस किया अनूप ने। तो जो वो पुजारी थे उन्होंने पूनम को अपने पास बुलाया। पूनम वहाँ पे उनके पास बैठी। तो जब उन्होंने भी पूनम को देखा तो पूनम को देख के वो समझ गए कि पूनम पे किसी ने ब्लैक मैजिक या फिर कुछ ऐसी कोई भी चीज़ नहीं की है जिससे पूनम का जो मेंटल स्टेट हो वो ख़राब हो। पहले भी जैसे मैंने आपको बताया बहुत सारे तांत्रिक थे वो भी कोशिश कर चुके थे, लेकिन इस चीज़ का सोल्यूशन ही नहीं हो रहा था। तो ये जो पुजारी जी थे इन्होंने अनूप को एक सोल्यूशन बताया इस चीज़ का। उनको लगता था कि शायद यही रीज़न हो सकता है जो कुछ भी पूनम के साथ हो रहा था। उन्होंने बताया कि शायद पूनम अपने बेटे को बहुत ही ज़्यादा याद कर रही थी और इसी की वजह से जो उसकी आत्मा थी उसको यहाँ से मुक्ति मिल ही नहीं पा रही थी और वही आत्मा शायद वापस घर में आई थी। मतलब जो भी चीज़ें पूनम के साथ हो रही थी वो एक हेलुसिनेशन नहीं बल्कि बिल्कुल रियल था। जो उनका बेटा था वो रियल में पूनम के आसपास रहता था और पूनम उसको सच में देखती रहती थी। पूनम जो भी उसके लिए करती थी वो बिल्कुल सच था। अब इसके बाद जो अनूप की फैमिली थी वो ये सुन के बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड थी कि अगर ये सब कुछ सच है तो इस चीज़ पे उनको खुश होना चाहिए या दुखी कि उनका बेटा वापस आया है, लेकिन इस हालत में। अब इसके बाद जो पुजारी जी थे उन्होंने उनको एक बात और भी बताई कि ये जो इंसान जो चला जाता है और उसकी वो जो आत्मा होती है उसकी आपके साथ कोई भी फीलिंग्स नहीं होती, मतलब वो आपके लिए दिल से बहुत अच्छी नहीं होती आत्मा। इनफैक्ट उसको मुक्ति चाहिए होती है और अगर आप याद करते रहें तो उनको मुक्ति नहीं मिलती और इसीलिए वो मुक्ति पाने के लिए हो सकता है आपको भी हार्म करें, और ऐसा ही कुछ पूनम के साथ भी हो सकता था। तो उन्होंने बताया कि इस चीज़ का सोल्यूशन उनको जल्दी से जल्दी करना पड़ेगा। तो जो अनूप था उसने उन पुजारी जी से ही इसका सोल्यूशन भी पूछा। तो पुजारी जी ने उनको बताया कि किसी पंडित को ले जाके इसकी आत्मा की शांति के लिए एक पूजा करवाना और उस पूजा में खुद से ऐसा भी बोलना कि हम चाहते हैं कि तुम्हारी आत्मा को मुक्ति मिले और हमारी तरफ से तुम अब मुक्त हो। अब यही जो चीज़ें थी ये अनूप और उसकी फैमिली ने की भी, क्योंकि उन्होंने लगभग हर जगह पूनम को दिखा लिया था और पूनम की हेल्थ पे कोई असर ही नहीं पड़ रहा था। बिल्कुल उन्होंने वैसा ही किया जैसा पुजारी जी ने बताया था। उन्होंने अपने बेटे की आत्मा की शांति के लिए एक बारी फिर से पूजा की और इसके बाद वही सब कुछ किया जो उन पुजारी जी ने बताया था। और उसके बाद अल्टीमेटली जो पूनम थी उसकी हालत में काफ़ी सुधार आया। मतलब पूनम तो खुद से अपसेट रहती थी कि उसको अब उसका बेटा दिखता नहीं है, वो जो बातें करती थी, वो जो मिलने आता था, वो सब कुछ अब नहीं हो रहा। पर ये एक अच्छा ही साइन था क्योंकि जो शायद उसके साथ बुरा हो सकता था वो अब नहीं होने वाला था। उनके बेटे की आत्मा को मुक्ति मिल गई थी। आज इस इंसिडेंट को लगभग 20 साल हो गए हैं और उसके बाद उनके घर पे एक ट्विंस ने जन्म लिया। तो अब जो अनूप की फैमिली है ये काफ़ी खुश फैमिली है, लेकिन फिर भी कभी कभार इनके दिल में वो बातें आ ही जाती हैं। आप खुद ही इमेजिन कीजिए कि किसी इंसान के साथ ऐसा इंसिडेंट हुआ हो और वो खुद ही ये इंसिडेंट किसी के साथ शेयर करे, अनूप के लिए बहुत ही मुश्किल रहा होगा। लेकिन अनूप का इस स्टोरी को शेयर करने का मोटिव सिर्फ एक ही था, वो चाहते थे कि लोगों में अवेयरनेस आए इन चीज़ों को लेके, और इस वजह से हो सकता है कि जो गलती पूनम ने की वो कोई और ना करे और ये कॉन्सिक्वेंसेस किसी और को ना झेलने पड़े। सो ये था आज का इंसिडेंट जो कि बहुत अजीब था। मतलब ब्लैक मैजिक के इंसिडेंट्स बहुत सारे हम कवर करते आ रहे हैं यूजुअली, लेकिन ऐसे भी कुछ इंसिडेंट्स होते हैं जिसमें शायद किसी की भी गलती नहीं होती, लेकिन भुगतना फिर भी लोगों को पड़ता है। सो I really hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आप बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सिर्फ वीडियो देखते हैं, ना वीडियो को लाइक करते हैं और ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। और अगर साथ ही अनफॉर्चुनेटली मैं चाहता तो नहीं, लेकिन किसी के पास भी ऐसा कोई इंसिडेंट हो तो आप मुझसे मेरी मेल आईडी या फिर INSTAGRAM पे शेयर कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको मेरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So see you next time in the next video. Bye bye.